नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी यानी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग PET भर्ती 2021 से संबंधित दोस्तों मैं शुरू से ही आप लोगों का साथ दिया हूं और आप लोगों के सपोर्ट में खड़ा हूं दोस्तों। ना ही यूपी ट्रिपल एस सी PET भर्ती हो, चाहे जितने भी भर्ती दोस्तों आपकी कंडक्ट कराई जा रही हैं, जहां पर भी दोस्तों भ्रष्टाचार हो रहा है, पेपर लीक का मामला सामने आ रहा है दोस्तों, आपका अपना चैनल दोस्तों सपोर्ट में खड़ा रहता है, आप लोगों के हमेशा सपोर्ट में खड़ा रहता है दोस्तों। और यहाँ पर एक सही एवं सटीक जानकारी मिलती है दोस्तों। थोड़ा सा आप लोग के आज सपोर्ट और प्यार की जरूरत है दोस्तों, थोड़ा सा पी-, पूरा वीडियो को देखना, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन यहाँ पर कई सारी कड़वी सच्चाई है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने कभी भी अपने चैनल के माध्यम से कभी कोई गलत जानकारी नहीं दी है कि मैंने थंबनेल में कुछ और छाप दिया हो और अंदर कुछ और बताया हो, ठीक है। मेरा हमेशा से यही दोस्तों खासियत रही है कि जो मैं ऊपर दिखाता हूँ वो आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अंदर दिखाता हूँ, ठीक है। मैंने, मेरा कभी भी कोई ऐसा वसूल नहीं रहा है कि मैं ऊपर कुछ थंबनेल में लगा दूँ और अंदर आपको कुछ दिखा दूँ। दोस्तों आज हम इस वीडियो में भर-, बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस सी PET भर्ती 2021 के बारे में। और ये मेरे को बताना दोस्तों कि मैं जितने भी आप लोगों के लिए चाहे ट्विटर अभियान कराया हूँ या फिर जो जितने भी आपके लिए धरना प्रदर्शन हुए हैं दोस्तों इलाहाबाद में, अ, यहाँ पर बालसन चौराहे पर जो लोग हमसे आकर मिले थे, और जो दोस्तों सबसे बड़ी बात मैं दो बार दोस्तों डबल बेंच में गया, उसके लिए किसी से कोई पैसा लिया हो तो प्लीज़ बता देना दोस्तों, क्योंकि कई लोग बोल रहे थे कि आप लोग क्या हैं इलाहाबाद में बैठकर कुछ नहीं करते हो, वैकेंसी को फंसा देते हो और बच्चे से पैसा, पैसा को ऐंठते हो, ठीक है, पैसा को लेते हो। चलिए दोस्तों पहले मैं उन लोगों के कमेंट्स दिखाता हूं जो लोग ये तर-, ये इस तरह के कमेंट्स किए हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मुझे इन लोगों से कोई मतलब नहीं है, बस आप लोगों का प्यार और सपोर्ट रहे दोस्तों। हमेशा मैं आवाज़ उठाता रहा हूं और हमेशा आवाज़ उठाता रहूंगा, ठीक है। ऐसे नकलची लोगों के कमेंट से मेरे कोई को प्रभाव नहीं पड़ता कि ऐसे ल-, नकलची लोग कमेंट्स क्या करते हैं। सबसे पहला कमेंट दोस्तों मैं मोहित पनवार जी का लेता हूं। ये बोलते हैं दोस्तों इन्होंने ये धंधा बना लिया है कि कोई भी वैकेंसी आती है ये लोग सबसे पहले वैकेंसी को लेकर स्टे ले लेते हैं और फिर वैकेंसी अटकाकर पैसे की उगाई चालू कर देते हैं, ठीक है। इलाहाबाद में इन सब का ग्रुप काम करता है जिसमें से वकील, अ, वगैरह सब मिले हुए होते हैं, जो जीनियस स्टूडेंट हैं उनको नुकसान देते हैं। ये धंधा है, सरकार चाहे भी तो वैकेंसी को पूरी नहीं करा सकती। तो मोहित पनवार जी मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको लगता है तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो भर्तियां लीक हो रही हैं, जो भर्ती परीक्षा लीक हो रही है, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, गरीब स्टूडेंट हैं, 4 साल से जाकर एक वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं और आप जैसे स्टूडेंट को पर्चा लीक मिल जाता है और आप 100 में 100 छाप कर आ जाते हैं, तो ये कमेंट्स आकर छाप देते हैं कि ये भर-, वैकेंसी को फंसा रहे हैं। उन बच्चों से पीछे जो मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं उनसे कितना पैसा मैंने लिया है, ठीक है। चलिए इनका कमेंट्स हो गया। अगले का कमेंट दोस्तों दिखाता हूँ। इन सबको शायद पेपर मिल गया होगा जिसके कारण ऐसे कमेंट्स ये कर रहे हैं। धर्मेंद्र सिंह जी का क्या कहना है दोस्तों, धीरेन्द्र सिंह जी का, आपने कोर्ट केस करने में कितना पैसा लिया था, बच्चों से आपकी कितनी कमाई हुई थी। आप जैसे लोग भर्ती को फंसा देते हैं, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं थोड़े से पैसे के लिए। वैसे भी सरकार भर्ती निकालती नहीं है, निकालती है तो आप लोग कोर्ट चले जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर भर्ती में धांधलेबाजी होगी तो बिल्कुल हम कोर्ट जाएंगे और बच्चों के लिए हक के लिए हमेशा लड़ते रहेंगे, चाहे वो कोई भी वैकेंसी हो, चाहे बीडीओ की हो या फिर लेखपाल की हो, ठीक है। हर वैकेंसी के लिए दोस्तों हम कोर्ट जाएंगे, ठीक है धीरेन्द्र सिंह जी। चलिए अगला कमेंट्स में देखता हूं दोस्तों, यहाँ पर रामकरण जी का है, आप लोग के कोर्ट जाने की वजह से कोई भी भर्ती पूरी नहीं हो पाती है, कोर्ट से शरण मिलती है तो धरना चालू कर देते हो। तिवारी जी बच्चों के साथ मत खेलिए, वैकेंसी पूरी होने दीजिए, ठीक है। तो मैं आप सबको बताना चाहता हूं, मैं बच्चों के साथ नहीं खेल रहा हूं, बच्चे मेरे साथ सपोर्ट में खड़े हैं। और कोई भी बच्चा जो एग्जाम की प्रिपरेशन करता है, अगर नकलची कुछ नकलची पेपर को आउट करा देते हैं, क्योंकि सीटों की संख्या भी मिनिमम होती है, तो सबको दोस्तों जो मेहनत किया है उसको आगे बढ़ना चाहिए। उसके लिए दोस्तों चाहे मुझे कुछ भी सहना पड़े, कुछ भी करना पड़े, दोस्तों मैं आपके साथ हमेशा खड़ा रहा हूँ, चाहे कोर्ट जाना पड़े या धरना प्रदर्शन करना पड़े या ट्विटर अभियान करना पड़े, बच्चों की आवाज़ मैं अपने चैनल के माध्यम से उठाता रहूंगा, इस बात को ध्यान रखना। चलिए, कुछ लोग दोस्तों पीटी भर्ती के बारे में पूछ रहे थे कि सर पीटी भर्ती पर वीडियो बनाए, तो दोस्तों पीटी भर्ती के लिए दोस्तों अभी भी कोई भी अपडेट नहीं आई है पेपर कैंसिलेशन से संबंधित दोस्तों, क्योंकि भर्ती बोर्ड दोस्तों एकदम से डट गया है और आप सभी को पता है, ठीक है। अगर आप लोग एकजुटता दिखाएंगे दोस्तों तभी भर्ती बोर्ड दोस्तों पीछे हटेगा। आपको पता है कि हम लोगों ने धरना प्रदर्शन कराया, ट्विटर अभियान कराया, कोर्ट भी गए, लेकिन दोस्तों भर्ती बोर्ड है कि मानने को तैयार नहीं है। हमने काफ़ी सारे एविडेंस भी दिए हैं दोस्तों। तो अभी दोस्तों पेपर कैंसिलेशन से संबंधित कोई भी भर्ती बोर्ड ने यहाँ पर औपचारिक भी कोई भी घोषणा नहीं की है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि क्या सभी भर्तियों से पीटी बाहर होगी, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं इस साल जितनी भी वैकेंसी होंगी, ठीक है, लेखपाल से लेकर दोस्तों हो सकता है जो एनएम की आपकी वैकेंसी आने वाली है, ठीक है, एनएम से हो सकता है पीटी को बाहर कर दे, क्योंकि एनएम में दोस्तों क्योंकि ये एक नर्स की पोस्ट होती है और अगर इनको एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिलेंगे तो दोस्तों ये एक ऐसा यहाँ पर पोस्ट होती है जहाँ पर कुछ गलती होने पर दोस्तों बहुत ज़्यादा इस गलती का खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। हो सकता है दोस्तों आपका एनएम से पीटी को बाहर कर दे, क्योंकि एनएम में जो छात्राएं दोस्तों एनएम में जो छात्राएं फॉर्म को फिलअप की हैं उनको दोस्तों कंपटीशन एग्जाम के बारे में दोस्तों जरा सा भी नॉलेज नहीं था, उनका जो मार्क्स बन रहा है दोस्तों पैंतीस के मार्क्स बन रहे हैं, चालीस के मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है इनकी भर्ती दोस्तों जो पीटी से बाहर कर दे, बाकी आपकी लेखपाल की भर्ती दोस्तों पीटी में ही कराएंगे। और जो अगर, ठीक है, 2018 की वीडियो भर्ती जो कोर्ट में चल रही है ये भी दोस्तों अगर निरस्त होती है, अगर इसका फॉर्म फिर से रीओपन कराते हैं दोस्तों तो भी ये पीटी से बाहर होगी। कि क्यों पीटी से बाहर होगी दोस्तों? क्योंकि 2018 में जितने स्टूडेंट यहाँ पर पीटी का सॉरी वीडियो का फॉर्म भरे थे उनको दोस्तों फिर से फॉर्म भरने का मौका मिलेगा, और फॉर्म भरने का जब इनको मौका मिलेगा दोस्तों तब क्या होगा, क्योंकि 2018 में पीटी का कोई नाम निशान नहीं था, तो इस भर्ती को वीडियो भर्ती 2021 को दोस्तों पीटी से बाहर करना पड़ जाएगा, ठीक है। अभी के लिए दोस्तों इनकी जो डिमांड है दोस्तों पीटी की ये कराए हैं और इसका पीटी में जितनी भी भर्तियां होने वाली हैं जिसके अंतर्गत यूपी ट्रिपल सी की पीटी के अंतर्गत कराएंगे, ठीक है। और कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर मेरे पीटी में नंबर कम बन रहे हैं तो क्या मुझे इसका लेखपाल भरने का फॉर्म मिलेगा, फॉर्म भरने का मौका मिलेगा? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, हाँ ये कोशिश, ठीक है, ये कोशिश करेंगे कि पचपन साठ वालों को फॉर्म भरा ले, ठीक है। हो सकता है कि पचपन साठ वालों को फॉर्म भरा ले, लेकिन जब आपका कॉल लेटर दोस्तों देंगे तो क्या करेंगे, क्योंकि पचपन से साठ फॉर्म भराने से क्या होगा, यहाँ पर जिस तरह से देख रहे हैं कि भर्ती कंट्रोवर्सी में फंसी हुई है और इनको थोड़ा सा मौका भी मिल जाएगा। और दूसरा नंबर, ठीक है, ये क्या करेंगे, जितनी भी भर्ती आपकी लेखपाल की आएगी उसका पंद्रह गुना अभ्यर्थियों का कॉल लेटर जारी करेंगे, ठीक है। बाकी आप लोगों से पचपन साठ वाले से पैसा भी लेंगे और आप लोगों को भर्ती में बैठने का मौका भी नहीं देंगे, ठीक है। तो यही करेंगे दोस्तों। अभी के लिए दोस्तों इतनी जानकारी थी। अगर दोस्तों मैंने आपसे पैसा लिया हो या फिर आप लोगों को कहीं बरगलाया हो, अगर आपको लगता है कि मैं भर्ती को पूरा नहीं होने देना चाहता हूं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। और आप लोग अगर दिल से सपोर्ट कर दो तो वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों, क्योंकि मैं अपनी आवाज़ को हर स्टूडेंट, चाहे वो कंपटीशन, हर किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर स्टूडेंट के दिल में पहुंचना चाहता हूं दोस्तों, और उनका हर तरह से दोस्तों जो भी मेरे से बन पड़ता है दोस्तों उनकी सहायता करना चाहता हूं सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के थ्रू, ठीक है। और मुझे दोस्तों कोई किसी पैसे की लालच नहीं है, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट दोस्तों, मान सम्मान मिलना चाहिए, यही बहुत बड़ी बात है। जय हिंद, जय भारत।